संसत के शीत कालिन सत्र पर सुनिया गांधी ने सवाल उठाया था सरकार पर सवाल उठने के बाद कि इंद्री मंत्री अरुन जेटली ने साफ कर दिया कि ये सत्र जरूर होगा और सरकार जल्द ही इसकी डेट तै करेगी पर्टी की तरफ से दिल्ली में ये कहा गया कि अैंडिये की सरकार संसत के सत्र से भाग रही इतना ज्ञान कॉंग्रेस पर्टी के नित्यत्व को होना चाहिए कि कॉंग्रेस शासन में भी जब-जब चुनाव होते थे तो जो विंटर सेशन होता है पार्लिमेंट का उसकी तारीके उस प्रकार से अजस्ट की जाती हैं कि वो चुनाव के साथ ओवरलैप ना करें क्योंकि राजनितिक नित्रत्व चुनाव में व्यस्त होता है जनता के समक्ष जाना और चुनाव में समक्ष जाना राजनिती का एक मूल लिकारे होता है और इसलिए जब सारा नित्यत्व समी सांसत जनता के बीच में हो तो इलेक्शन्ज और सेशन ओवरलैप न करें कॉंग्रेस के सासन में भी यह हुआ और इसके कई उधारण है इसलिए निश्चित रूप से शीत कालीन शत्र होगा कुछी दिनों में सरकार उसकी तारीके गोशित कर देंगी और जो भी विशे सरकार की तरफ से होंगे या विपक्ष चाहेगा निश्चित रूप से उनके उपर चर्चा होगी मुझे केवल इतना ही कहना था आपको कुछ शेर कॉंग्रेस लगातार ये आरोप लगा रही है कि मोधिस सरकार गुच्राज चुनाव की वजहों से संसत की शीत कालिन सत्र से भाग रही है लेकिन अरून जेटले ने ये साफ कर दिया है कि कॉंग्रेस के राज में भी ऐसा होता आया है